गाइस व्हाट्सएप BAAHUBALI TRICK में आप सबका बहुत बहुत स्वागत है। तो गाइस हम छत्तीसगढ़ राज्य अलंकरण पुरस्कार जो बीस में दो हज़ार बीस में घोषणा हुई है उसको पढ़ रहे थे, याद कर रहे थे, ठीक है। और इस तरीके से हमने पिछले वीडियो में बारह पुरस्कारों के बारे में जान लिया था कि कौन कौन से क्षेत्र में ये दिया जाता है और किनको किनको मिला है। उम्मीद करते हैं कि आप सबने वो क्षेत्र और जिनको मिला है वो सारी चीज़ें आपने याद कर ली होंगी, ठीक है। और बाकी का जो बारह पुरस्कार बचा हुआ है उसको आज हम याद करेंगे और जानेंगे समझेंगे, ठीक है। तो जाने से पहले चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, टेलीग्राम से भी जुड़ जाइए, डिस्क्रिप्शन में लिंक है, ठीक है। अगला तो फिर स्टार्ट करते हैं हम अगला पुरस्कार अपना तेरहवां नंबर का है ना, क्योंकि बारह तक तो हमने पढ़ ही लिया था। और बीच बीच में मैं पूछते भी जाऊंगा पिछले वीडियो का क्वेश्चन कि कौन कौन सा सम्मान किनको किनको मिला है, है ना। तो चलिए इस वीडियो का पहला पुरस्कार हम देखते हैं, महाराजा अग्रसेन सम्मान, है ना। तो महाराजा अग्रसेन सम्मान दिया जाता है सामाजिक समरसता के क्षेत्र में और श्री राम अवतार अग्रवाल को ये पुरस्कार मिला है। क्लियर। तो अब इनको याद कैसे करेंगे, तो अग्रसेन का अग्र उठाइए, ठीक है, अग्रसेन का अग्र उठाइए और यहाँ लाइए तो बन जाएगा ये अग्रवाल, मतलब किसी अग्रवाल को ही ये पुरस्कार मिला है। तो अब कौन से अग्रवाल को मिला है भाई साहब, ये भी बता दीजिए। तो ये मिला है राम अवतार अग्रवाल को। अब इनको कैसे याद करेंगे, तो देखिए जब सामाजिक समरसता की बात आती है, सामाजिक समरसता कहने का मतलब क्या है कि समाज में समानता की भावना का संचार करना, भाईचारे से रहना, सबको समान दृष्टि से देखना, ठीक है, समाज का विकास करना, ऐसे काम जो करते हैं उनको ये सम्मान मिला जाता है, सम्मान दिया जाता है। अब जब सामाजिक समरसता की बात आती है तो भगवान श्री राम से बेहतर बेस्ट एग्जाम्पल कोई हो सकता है क्या? नहीं हो सकता, क्योंकि भगवान श्री राम समाज को एक ही दृष्टि से, समान दृष्टि से देखते थे। बड़े बड़े राजा बड़े बड़े घर में रहते थे तो शबरी के कुटिया में भी वो, वो रहे हैं। बड़े बड़े राजा महाराजा के यहाँ भोजन किए हैं तो शबरी के जूठे बेर भी खाए हैं। इससे साफ होता है कि सामाजिक समरसता, समाज को समान दृष्टि से देखना उनकी आ, क्या है, विशेषता है। तो भगवान श्री राम से राम अवतार याद रखिए, तो ये बन जाएगा आपसे राम अवतार अग्रवाल। क्लियर। सामाजिक समरसता के क्षेत्र में दिया जाता है तो सामाजिक समरसता की बात आएगी तो भगवान राम को आप याद करेंगे, और भगवान राम जब याद आएगा तो राम अवतार, ठीक है। और अग्र से अग्रवाल, अग्रसेन सम्मान से अग्रवाल, ठीक है। चलिए देखते हैं अब अगला सम्मान देखते हैं, चंदूलाल चंद्राकर स्मृति पुरस्कार। ये किन क्षेत्र में दिया जाता है और किन को? तो देखिए अब पुरस्कार में ही पत्रकारिता है, मतलब पत्रकारिता के एक क्षेत्र में ये दिया जाता है। तो पत्रकारिता इसमें दो तरीके से डिवाइड किया गया है, एक है प्रिंट मीडिया और एक है इलेक्ट्रॉनिक मीडिया। प्रिंट मीडिया मतलब क्या है, जो आप न्यूज़पेपर पढ़ते हैं, दैनिक भास्कर, हरिभूमि, नई दुनिया, द हिंदू वगैरह क्या क्या है ना। और इलेक्ट्रॉनिक मीडिया में क्या है, जो न्यूज़ चैनल है अभी सी ट्वेंटी फोर, आज तक, एन डी टी वी वगैरह वगैरह, ठीक है, तो इनको ये पुरस्कार दिए जाते हैं। तो प्रिंट मीडिया में किनको मिला है? प्रिंट मीडिया में मिला है श्री ब्रह्मवीर सिंह को, ठीक है, किनको? श्री ब्रह्मवीर सिंह को। और इलेक्ट्रॉनिक मीडिया में मिल, मिला है सुश्री ममता लांजेवार को। किनको? सुश्री ममता लांजेवार को, ठीक है। तो ये हो गया। अब इसको अब याद कैसे करेंगे? तो याद ऐसे करेंगे, क्वेश्चन पूछा जाएगा कि प्रिंट मीडिया में सम्मान किसको मिला है, चंदूलाल चंद्राकर सम्मान किनको मिला है, तो ऑप्शन में तो दोनों रहेगा, आप कंफ्यूज हो जाओगे। तो उसके लिए क्या करेंगे, प्रिंट में ये जो प्र है, प्र ये वाले सिंबल को क्या बोलते हैं, जो ऐसे है, वैसे ही ब्रह्म में भी है, ब्र में, ठीक है, ये है ना। तो इसको आधार मान के आप कंफ्यूजन दूर करिए कि प्रिंट भी प्रिंट में जो सम्मान मिला है वो ब्रह्मवीर सिंह को मिला है, ठीक है। और इलेक्ट्रॉनिक मीडिया, तो इलेक्ट्रॉनिक मीडिया में किनको मिला है, ममता लांजेवार। अब मैं सही सही बात बता रहा हूँ भाई, हम मैं कवर्धा का हूँ और हमारे कवर्धा में एक इलेक्ट्रॉनिक स्टोर है, ठीक है, ममता इलेक्ट्रॉनिक्स, है ना, तो उनकी वजह से ये याद हो जाएगा। और अगर आपके यहाँ नहीं है तो बता दीजिए, आपके यहाँ भी ब्रांच डलवा देंगे, ठीक है, ममता इलेक्ट्रॉनिक्स से। क्लियर। अगला देखते हैं धन्वंतरी सम्मान, ठीक है, कौन सा सम्मान? धन्वंतरी। अब धन्वंतरी सम्मान, देखिए भगवान धन्वंतरी है, कौन नहीं जानता, कौन नहीं जानता, सब जानते हैं भगवान धन्वंतरी को, the God of medicine, है ना। तो आयुर्वेद के आचार्य थे और आयुर्वेदिक जो शोध अनुसंधान करते हैं चिकित्सा, उनको ये पुरस्कार दिया जाता है। तो किनको मिला है इस साल का पुरस्कार? वो मिला है गौतम चंद जैन को, ठीक है, गौतम चंद जैन को। तो अब इनको याद कैसे करेंगे? तो गौतम का गौ उठाइए, धन्वंतरी का धन उठाइए, तो बन गया क्या? गोधन, गोधन, ठीक है। तो गोधन वर्ड आप याद रखिए, तो इससे आपको बन जाएगा, EXAM हॉल में आएगा धन्वंतरी सम्मान। तो गोधन वर्ड याद रखिए, गो से गौतम चंद और धन से धन्वंतरी, क्लियर। चलिए अब अगला सम्मान देखते हैं, बिलासाबाई केवटीन मत्स्य विकास पुरस्कार सम्मान। तो ये नाम में ही मत्स्य है, मतलब जो अच्छे जो अच्छा खाटी तरीके से मछली उत्पादन करते हैं उनको ये सम्मान दिया जाता है, मतलब मछली पालन के क्षेत्र में सम्मान दिया जाता है। तो किनको मिला है? श्री गौरव सलूजा को मिला है, ठीक है। अब देखिए मछली पालन करना भी कितनी गौरव की बात है, है ना, गौरव की ही बात है भाई साहब, कितनी गौरव की बात नहीं, गौरव की ही बात है। हम खुद मछली पालन कर रहे हैं, इनकम कर रहे हैं, अपने राज्य वालों को तो खिला ही रहे हैं, दूसरे राज्य वाले को भी एक्सपोर्ट कर रहे हैं, तो कितनी गौरव की बात है बताइए आप। तो इसलिए गौरव की बात है तो गौरव सलूजा, ऐसे करके याद कर लीजिए, क्लियर। चलिए अगला देखते हैं, संस्कृत भाषा सम्मान, TRICK थोड़ा पता लगेगा, मेरे को पता है ये क्या बकवास टाइप का पढ़ा रहे हैं, पर यही स्टोरी आपको EXAM हॉल में याद आएगी और आपसे क्वेश्चन बनेगा, सही आंसर पे आप टिक करोगे। अगला देखते हैं संस्कृत भाषा सम्मान। ठीक है, संस्कृत भाषा सम्मान, ये नाम में ही है संस्कृत भाषा, तो संस्कृत भाषा की जो सेवा करेगा, संरक्षण करेगा, शोध अनुसंधान करेगा, उनको ये पुरस्कार दिया जाएगा। ठीक है, और ये उस पुरस्कार किनको मिला है इस वर्ष उन्नीस बीस में दो हज़ार बीस के अलंकरण पुरस्कार कुमुद कान्हे को। ठीक है, किनको? डॉक्टर कुमुद कान्हे को ये पुरस्कार मिला है संस्कृत भाषा का। अच्छा, जैसे कि हमने पढ़ा क्या था, उर्दू भाषा की सेवा सत्कार के क्षेत्र में कौन सा पुरस्कार दिया जाता है? हाजी हसन अली पुरस्कार दिया जाता है। क्लियर, किनको मिला था? तो मैंने बताया था जो उर्दू की सेवा करेगा, उर्दू भाषा की सेवा सुरक्षा करेगा, उनको मेवा मिलेगा। और मेवा में क्या मिलेगा? हनी मिलेगा। ठीक है, मेवा में हनी मिलेगा, तो हनी से हनीफ नज़मी, ऐसे करके हमने बताया, पढ़ा था। ठीक है, तो ये हो गया। अगला देखते हैं भंवर सिंह पोर्ते, डॉक्टर भंवर सिंह पोर्ते सम्मान। ठीक है, भंवर सिंह पोर्ते सम्मान, तो ये मिलता है आदिवासी सेवा और उत्थान के क्षेत्र में, आदिवासियों की सेवा और उत्थान के क्षेत्र में। चलिए, आदिवासी एवं पिछड़ा वर्ग की सेवा एवं उत्थान के लिए कौन सा पुरस्कार दिया जाता है? वीर नारायण सिंह आदिवासी एवं पिछड़ा वर्ग के उत्थान के लिए वीर नारायण सिंह पुरस्कार किनको मिला था? तो वीर नारायण में राय है, राय के सामने रूप जोड़ दीजिए, रूप जोड़ दीजिए तो रूप राय नेताम को। ठीक है, रूप राय नेताम को वीर नारायण सिंह पुरस्कार मिला था। चलिए, हम तो फिलहाल अभी भंवर सिंह पोर्ते पढ़ रहे हैं, तो ये किनको मिला है? देखिए, जब आप जब भंवर का मतलब होता है, आप समझते हैं भंवर में फंस गए हैं, मझधार में फंस गए हैं, प्रॉब्लम दुख तकलीफ में है, संकट में है, तो संकट से उबारने के लिए आप क्या करते हैं? भगवान शंभू की प्रार्थना करते हैं कि हे शंभुनाथ शक्ति दीजिए प्रभु, पथ प्रदर्शित कीजिए, ऐसा बोलते हैं ना। तो बस शंभू शक्ति से, शंभू शक्ति नामक एक संस्था है, उनको ये पुरस्कार मिला है भंवर सिंह पोर्ते। ठीक है, भंवर में फंसते हैं तो शंभू शक्ति दीजिए, परत पथ प्रदर्शित कीजिए प्रभु, ऐसा बोलते हैं ना, तो बस उसी उन्हीं से ये याद हो जाएगा। अगला देखते हैं माधवराव सप्रे राष्ट्रीय रचनात्मकता एवं सम्मान। ठीक है, माधवराव सप्रे आप जानते हैं उन्नीस सौ में छत्तीसगढ़ मित्र पत्रिका का प्रकाशन किया था और इन क्या ज़बरदस्त तरीके से उन्होंने अपनी आ, प्रकाशन किया और जो लेखन कला थी, संपादन जो था बाकमाल था, क्या आ, बात वो लिखते थे। तो इसीलिए रचनात्मक लेखन और हिंदी भाषा के क्षेत्र में माधवराव सप्रे पुरस्कार दिया जाता है। ठीक है, अब ये किनको मिला भाई? जो अच्छा लिखेगा, रचनात्मक लेखन लिखेगा, उन्हीं को ये पुरस्कार मिलेगा। तो राजेंद्र धोड़पकर, धोड़पकर को ये पुरस्कार मिला है। धोड़पकर को धर पकड़ आप याद रख लीजिए यार, पेन उठाएंगे, धरेंगे, पकड़ेंगे और लिखेंगे अच्छे से, ठीक है। पेन को धर पकड़ और लिख, रचनात्मक लेखन लिख, ऐसा करके कुछ याद कर लीजिए। तो धर पकड़ से किसको धरेंगे पकड़ेंगे, पेन को, और फिर अच्छे से एकदम रचनात्मक लेखन लिखेंगे तो फिर आपको याद आ जाएगा। क्लियर हो गया? ये वाला थोड़ा फनी लगा, ठीक है। अगला देखते हैं, चलिए, महाराजा रामानुज प्रताप सिंह देव सम्मान, ठीक है। तो इसको आप याद करेंगे कैसे करेंगे, मान लीजिए एक हरी राम नाम का कोई व्यक्ति है, क्या नाम है, हरी राम, और वो क्या करता है, वो अंबुजा सीमेंट की जो फैक्ट्री है बलौदा बाजार में, वहाँ वो काम करता है, श्रम करता है, परिश्रम करता है, ऐसा इमेजिन कीजिए, ठीक है। तो हरी राम में हरी से मतलब क्या हो जाएगा, हरीश मित्तल, क्या हो जाएगा, हरीश मित्तल, ठीक है। और राम से रामानुज प्रताप सिंह देव सम्मान को जोड़िए, ठीक है। हरी राम से इतना क्लियर हुआ। अब अंबुजा सीमेंट फैक्ट्री में काम करता है तो अंबुजा सीमेंट फैक्ट्री को भी ये रामानुज प्रताप सिंह देव सम्मान मिला है। और बहुत परिश्रम करता है, श्रम करता है, तो श्रम के क्षेत्र में ये दिया जाता है। क्लियर हो गया। चलिए आगे देखते हैं, बैरिस्टर ठाकुर छेदीलाल सम्मान, है ना। तो सामने बैरिस्टर जुड़ा है, मतलब ये जरूर कानून विधि के क्षेत्र में, लॉ के क्षेत्र में, लॉ के क्षेत्र में ये दिया जाता है। सॉरी वीडियो अटक गया था, ठीक है। तो लॉ के क्षेत्र में दिया जाता है। अब ये किनको मिला है, तो ये मिला है निर्मल शुक्ला को और विनोद चावड़ा को। चावड़ा है कि चोपड़ा है, <laughs> विनोद चावड़ा जी को मिला है, ठीक है। तो विनोद को कौन नहीं जानता यार, इस वर्ष तो बहुत ट्रेंडिंग किया भाई साहब, यूट्यूब में, फेसबुक में, व्हाट्सएप, ट्विटर, हर जगह विनोद विनोद विनोद। तो विनोद के साथ निर्मल को भी आप याद रख लीजिए, कौन से क्षेत्र में। देखिए आप कैसे याद करेंगे, विनोद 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 इतना ट्रेंडिंग करने लगा था, मेरा मन कर रहा था मैं केस कर दूं, केस मतलब उनके ऊपर ये कर दूं, है ना। या फिर ऐसे याद रख लीजिए कि जिन्होंने ये ट्रेंडिंग चालू किया था उनका मैं छेद कर दूं, ताकि वो कंफ्यूज हो जाए कि सांस कहाँ से लें और अवार्ड कहाँ से लें, ठीक है। ऐसा कुछ करके याद कर लीजिए। तो ठाकुर छेदीलाल पुरस्कार किनको मिला है, विनोद चावड़ा को, और साथ में याद रखिए उनके साथ में निर्मल शुक्ला को। क्लियर। चलिए अगला देखते हैं, बिसाहू दास महंत सम्मान। ये तो भाई साहब बहुत इंपॉर्टेंट लग रहा है मेरे को, इस साल पक्का आएगा ऐसा लग रहा है। बिसाहू दास महंत पुरस्कार, ये चरणदास महंत जो हमारे विधानसभा अध्यक्ष हैं, शक्ति विधायक, शक्ति विधानसभा क्षेत्र से विधायक, उनके पिताश्री हैं, ठीक है, बिसाहू दास महंत जी। तो उनके क्षेत्र में भी इस साल बुनकर अवार्ड दिया गया है। तो किनको किनको मिला है, चार लोगों को मिला है, ठीक है, सोलह और सत्रह के लिए।
दो लोगों को, और सत्रह और अट्ठारह के लिए दो लोगों को। तो सोलह सत्रह के लिए जो अवार्ड मिला है वो राजेश और मधुसूदन देवांगन, ठीक है, राजेश और मधुसूदन देवांगन। सत्रह अठारह के लिए जो पुरस्कार मिला है उसमें भी राजेश और वीरेंद्र देवांगन, ठीक है। तो राजेश दो दो राजेश देवांगन हो गए, एक मधुसूदन और एक वीरेंद्र देवांगन, ठीक है। राजेश राजेश मधु वीरू ऐसे करके आप याद कर लीजिए, या फिर राजेश मधु राजेश वीरू, वीरेंद्र सहवाग को वीरू बोलते हैं ना, तो वीरेंद्र देवांगन को वीरू क्यों नहीं बोल सकते, ठीक है। तो ऐसे करके आप याद कीजिए। अगला देखते हैं करुणा माता हथ राजराजेश्वरी करुणा माता हथकरघा प्रोत्साहन पुरस्कार, ये भी बुनकर के क्षेत्र में दिया जाता है। तो किनको किनको मिला है? अच्छा आप बताइए, जब आइसक्रीम खाते हैं आप और जब वो क्रीम खाते हैं तो स्वाद में कैसा होता है? मीठा होता है। लेकिन आप इमेजिन कीजिए कि आप आइसक्रीम खा रहे हैं और स्वाद में वो करू हो, कड़ू हो, करू हो, ठीक है, क्रीम खा रहे हैं और वो करू हो, तो ऐसे आप याद रखेंगे तो ये वाला अवार्ड आपसे याद हो जाएगा। तो करू से करुणा माता आपको याद आएगा। और क्या खा रहे हैं? क्रीम, क्रीम खा रहे हैं, तो क्री से कृष्ण कुमार और म से सॉरी सॉरी म से मनहरन, ठीक है, क्रीम कृष्ण कुमार मन, म से मनहरन, तो कृष्ण कुमार और मनहरन देवांगन को करु करुणा माता सम्मान मिला है, ठीक है, बुनकर के क्षेत्र में। क्लियर। अगला देखते हैं लखनलाल मिश्र सम्मान, ये दिया जाता है अपराध अनुसंधान के क्षेत्र में, अपराध अनुसंधान के क्षेत्र में ये पुरस्कार दिया जाता है। तो ये किनको मिला है? दिव्या शर्मा को। किनको मिला है? दिव्या शर्मा को ये पुरस्कार मिला है। भाई साहब जब अपराध अनुसंधान आप कर रहे हैं, मतलब कहीं पर मारकाट हुआ है, हत्या हुआ है, आप घटनास्थल पर पहुंचेंगे, आप पुलिस वाले हैं, तो आप इमेजिन करेंगे ना कि हाँ जो आ, क्या बोलते हैं क्रिमिनल है जो वो यहाँ से आया है, ऐसे उन्होंने पैर रखा, ऐसे तलवार निकाला, चाकू निकाला, घोंपा और ऐसे भाग के चला गया। ये सब आप इमेज करेंगे ना, इमेजिन करेंगे, तो इमेजिन करेंगे मतलब आपके पास दिव्य शक्ति है वैसा इमेजिन करने की, तभी तो आप सटीक एकदम क्रिमिनल तक पहुंचेंगे जब आप उसी तरीके से सोचेंगे, दिव्य तरीके से सोचेंगे, ठीक है। तो ऐसे करके आप दिव्या शर्मा को याद कर लीजिए, ठीक है, लखनलाल मिश्र सम्मान अपराध अनुसंधान के क्षेत्र में, ठीक है। या फिर ऐसे सोच लीजिए कि दिव्या शर्मा जी लखी हैं, लख हैं, लख, दिव्या शर्मा जी को लख लख बधाई कि उनको लखनलाल सम्मान पुरस्कार मिला है, ठीक है। तो ये हो गया। तो बस गाइड गाइज हमने बारह पिछले वीडियो में पढ़ लिया, बारह इस वीडियो में पढ़ लिया, तो चौबीस पुरस्कार rajya alankaran पुरस्कार हमने कंप्लीट कर लिया, ठीक है। चलिए एक दो क्वेश्चन मैं पिछले वाले वीडियो से पूछ लेता हूँ, आपको याद है कि नहीं। याद है तो अच्छी बात है, नहीं है तो याद कीजिए, रिवीजन कीजिए। चलिए बताइए, सुंदरलाल शर्मा सम्मान किनको मिला था?
याद हो याद आ गया? तो चलिए मैं बता देता हूँ। सुंदरलाल, तो सुंदर से आप कैसे आ, याद करेंगे कि हर साहित्यकार ये चाहता है कि उसकी रचना जो है, उपन्यास क्या हो, सुंदर हो, सुशील हो और जीवन भर लोग उसको याद करें, अपने जहन में बैठा के रखें। तो सुंदर से सुंदरलाल शर्मा, साहित्य से साहित्य के क्षेत्र में दिया जाता है, सुशील से सुशील त्रिवेदी और जीवन से जीवनलाल, ऐसे करके हमने याद किया था। ठीक है, और कौन सा पूछूं? चलिए बस इतना ही है। अगर आपने वो वीडियो नहीं देखा पिछला वाला तो वो देखिए, रिवाइज कीजिए, फिर ये देखिए। Thank you.